तोड़े आवर टॉपिक इस कंबिनेशन ओफ लेंसे यहां आप डिएग्राम में देख सकते हैं कि हमने दो लेंस लवन और लटू को जो है जो है जोइन किया है आप देख सकते हैं कि ओ एक अबजेक्ट है जिससे यह रे जो है वह इस तरह से मूव की और लेंस वन इसको और रिफ्रेक्ट कर देगा और फाइनल इमेज हमारी आई पर मिलेगी लेंस वन के से बनने वाली इमेज थी आई वन इसकी डिस्टेंस होई भी वन और लेंस टू इसको फिर से रिफ्रेक्ट किया फाइनल इमेज बनी आई पर यह डिस्टेंस आई वी ऑबजेक्ट की डिस formula लगाया वो होता है final image minus distance of final image minus distance of object is equal to the focal length 1 upon V1 minus 1 upon U is equal to 1 upon F1. इसके लिए हमें V1 लेनी परेगी image की distance. यह equation number 1 आगी इसी तरह से step 2 में हम lens 2 के लिए image formed at I. Here the object for the lens is virtual अब इसके लिए I1 virtual object का work कर रहा है इसके लिए lens formula लगाने के लिए image last final image का बन रही हमारी? that is on the V you can see here final image V पर बन रही है lens 2 बना रहा है इसके लिए अब object कौन सा लेना पड़ेगा? इसके लिए अब object लेना पड़ेगा V1 V1 अब इसके लिए object का रूप में work करेगा और इसकी focal lens यह equation number 2 दोने equations को हमने add किया यहां से हमें यह मिला अब अगर एक single lens होता तो वो single lens इस तरह से हमें यह जो left hand side है वो equal होती है अगर एक single lens लगा होता तो उसकी one upon f के equal उसके focal length f है तो one upon v minus one upon final image minus object distance one upon f के बराबर होती तो यहां से हम इसकी value one upon f रख सकते हैं तो one upon f is equal to one upon f1 plus one upon f2 यहां से हम देख सकते हैं और हमें पता है कि power जो होती है one upon f होती है so p1 is equal to p1 plus p2 sorry p is equal to p1 plus p2 resultant power दोनों powers का addition हो गया इसी तरह से अगर more than two lenses हों तो power का formula हमारा यह बन जाएगा और magnification का हमारा formula यह बन जाएगा thanks for watching